सिगार पीते पीते घडियाल के जबडे से निकाल लिया अपना डॉग वीडियो हो रहा है वाइरल अमेरिका के फ्लोरिडा शहर से एक हैरत अंगेज वीडियो सामने आया है चोहतर साल के रिचर्ड विलवाक्स ने अपने तीन महिने के डॉग गनर को बचाने के लिए अपनी जान दाओ पर लगा दी एक हतरना घडियाल से वे भिड़ गए दरसल रिचर्ड अपने डॉग के साथ तालाब के पास घूम रहे थे कि तभी इस घडियाल ने उनके कुत्ते गनर पर हमला कर दिया लेकिन रिचर्ड ने इस घडियाल के जबड़े से अपने डॉग को भार भी निकाला और इस दोरान इस संगर्श के दोरान वे अपना सिगार पीते रहे शोशल मीडिया पर रिचर्ड की बहादुरी का इवीडियो काफी वाइरल हो रहा है एक बाचीत के दोरान विल वैक्स ने बताया कि जब हम तालाप के पास घूम रहे थे कि अचानक मिसाइल की तरह पानी से निकल कर एक घडियाल हमारे सामने आ गया मुझे पता ही नहीं था कि उसकी गती तनी तेज हो सकती है और वो हमारे कुट्टे को ले गया मैं बिना कुछ सोच समझे पानी में कूद गया और मैं उसको पकड़ लिया हलाकि उसे पकड़े रहना मुश्किल नहीं था लेकिन उसके जबडों को हाथों के साहारे खुला रखना काफी मुश्किल था इस पूरी घटना के चलते विल्वैक्स के हाथों में चोटे आई टिटनिस के शॉट भी लगे ये पूरा वीडियो फ्लोरिडा वाइल लाइफ के फैडरेशन ने कैप्चर कर लिया बात ये है कि रिचर्ड नहीं चाहते थे कि इस तालाप से घडियाल को बाहर निकाला जाए रिचर्ड ने कहा कि हमारी प्रकृति का हिस्सा है और हमारी जिंदिकी का भी हमें वाइल लाइफ और नेचर के साथ बैलन्स बना कर चलना होगा इस घटना में गनर को हलकी चोटे भी आई हैं लेकिन वे अपने कुट्टे को बचा लिए और उस दौरान वे सिगार पीते रहे ये वीडियो काफी वैरल हो रहा है क्या कहेंगे इस तरह की घटना के बारे में आप कॉमेंट में जरूर बताएं धन्यवार